पांच दोस्तों की नंदिनी और नवीन की शादी होने वाली है लेकिन शादी से कुछ दिन पहले नवीन एक एक्सिडेंट में मारे जाते हैं नाचरली उनके सारे दोस्त और क्रेस्ट फॉलन उन्हें बहुत दुख होता है खासकर नंदिनी को क्योंकि नंदिनी हैड लवड नवीन और पहुंचता है तब नवीन को रियालाइज होता है कि उनकी मौत गलती से हो गई है एक्चुली मौत होनी चाहिए थी सुदीप चैठर जी की उन्हें तो गलती से वहाँ लाया गया है प्लस मौत के बाद उन्हें पता चलता है कि यश जोकी उनके ग्रूप का एक हिस्सा है यश नंदिनी को प्रपोस करने वाले है and तनूजा जो उनकी असलियत में girlfriend है उनसे उनका break up होने वाला है और नंदिनी को propose करेंगे ये सोच कर नवीन को ऐसे लगता है कि उन्हें वापस जमीन पर आना चाहिए because he can't bear the prospect कि नंदिनी की शादी उनके ही दोस्त यश से हो जाएगी इसलिए वो उपर के authorities से जगडते हैं लेकिन उपर के authorities उन्हें कहते हैं कि उनके last rights हो गए है उनकी body को जला दिया गया है so how would he now go back to earth खेर ऐसा तै होता है कि क्योंकि सुधीब चाठर जी यानि रनवीर शोरी को मरना था इसलिए रनवीर शोरी को मार दिया जाएगा और उसी वक्त नवीन यानि पुरब कोली will enter the body of सुधीब चाठर जी यानि रनवीर शोरी in other words रनवीर शोरी की body के अंदर there is the soul of पुरब कोली खेर ये चार दोस्त यश, तनूजा, सुधीब या नवीन कहिए and नंदिनी मिलते रहते हैं and उसके बाद क्या होता है that's what this film is all about तो क्या नंदिनी को पता चलता है कि नवीन वापस जमीन पर या अर्थ पर आ गए है क्या किसी को भी पता चलता है क्या नंदिनी यश, शिशादी करती है क्या यश, एक्चिली प्रपोस कर पाते है क्या यश और तनूजा की शादी होती है क्या तनूजा को पता चलता है क्या यश is interested in नंदिनी और उनका reaction क्या होता है or do नंदिनी and नवीन unite in matrimony सबसे पहले हम discuss करेंगे इस फिल्म की कहानी, पठकता और समवात को यानि the script the script is written by Rajat Kapoor and Saurabh Shukla it's quite a radical script actually यही कहानी अगर comedy के तोर पर बनाई जाती तो it would have been a laugh riot और निकल भी जाती लेकिन इस फिल्म में चंद सीन्स है, hardly कुछ सीन्स है जिन में एक section of the audience को हसी आएगी या यू कहिए, एक section of the audience मुस्कुराएगी but otherwise, इस फिल्म में ऐसी कोई बात नहीं है कि comedy से लोगों को बहुत मजा आए and that is the biggest feeling of the film क्योंकि यह concept wise ही बहुत ही radical है सबसे पहले तो यह कहने की कोशिश की गई है कि heaven, hell ऐसा कुछ भी नहीं होता है या तो यहाँ पर earth में जमीन पर लोग जिन्दा है और मरने के बाद उपर जाते हैं उपर एक office हा बना हुआ है और वहाँ पर gate pass वगरा ऐसे terms यूज होते हैं जिसकी वज़ा से comedy create करने की कोशिश की गई है but let it be said के ऐसे jokes पर हसी नहीं आती है एक thin section of the audience को आईगी there is such liberal use of English के वैसे ही जो अंग्रेजी नहीं समझते हैं उनके लिए तो यह film में कुछ भी नहीं है because of the excessive use of English and plus क्योंकि यह comedy farcical comedy के तौर पर नहीं बनी है इसलिए भी इस film में हसी कम आती है और आप बस ऐसे ही देखते रह जाते हैं wondering के ऐसे सोच किसी की कैसे हो सकती है so overall the story and the screenplay do not impress और dialogues भी जो हैं वो बहुत ही चटपटे या मज़िदार होते तो बहुत ही कुछ और होती the dialogues in fact in this film are just about okay एक और बहुत बड़ा drawback है वो यह के नवीन जब वापस rebirth लेकर जमीन पर आते हैं he does not even try to convince Nandini और his other friends के उनका ही rebirth हुआ है और सुधीप चाटर जी की body में वो है और इसी वज़ा से Nandini के जो feelings develop होते हैं नवीन के प्रती यानि सुधीप चाटर जी के प्रती वो बहुती forced बहुती contrived लगते हैं because why does she start loving सुधीप चाटर जी जो की इतने मोटे हैं और इतने भद्दे दिखते हैं that is one major drawback of the film खेर ये तो हुई बात script की अब आते हैं performances की तरफ गुल पनाग ने बड़ी समझदारी से अपनी भूमिका ने भाई है Ranveer शोरी also makes his character believable and he is also good then there is Purab Kohli उनका भी काम अच्छा है यश यानि नील भूपलम also makes his presence felt and Gunjan Bakshi ने भी काम ठीक थरीके से किया, अच्छा किया है ब्रिजेंद्र काला has done a fine job Faisal Rashid provides fair support then there is Bharti Achrekar as the mother of Sudip Chatterjee यानि Ranveer शोरी की मा की भूमिका जो है वो भारती अच्छे कर ने भाई है और उनका काम अच्छा है लेकिन जो कॉमेडी के लिए भारती अच्छे कर मशूर है वैसी कॉमेडी नहीं है Shilpa Mehta plays the mother of Nandini that is Gulpanak and she's got a small role ठीक ठाक है Yusuf Hussain as the father of Naveen यानि पूरब कोली के father की भूमिका में Yusuf Hussain has done reasonably well then there is Rahul Vora, Jahangir Karkariya and all the others lend the required support इस फिल्म में Rajat Kapoor का निर्देशन है and that's just about okay एक तो अगर ये फिल्म कॉमेडी के हिसाब से बनती तो बात ही कुछ और होती secondly इस फिल्म में Rajat Kapoor ने इतने सारे English dialogues इस्तमाल किये है कि वैसे भी फिल्म का अपील बहुत ही restricted हो जाता है and otherwise also concept इतना radical है कि ये फिल्म कुछ ही लोगों को समझ में आएगी या कुछ ही लोगों को पसंद आएगी therefore his direction is just about okay सागर देशाई का संगीत है इस ओके दो गाने हॉले हॉले and जो हुआ सो हुआ ये दो गाने ठीक है बाकी गाने are just about okay Amitabh Verma और Manish Jain के जो लिरिक्स है गानों के बोल है वो ठीक ठाक है पपु मालू की कुरियोग्रफी is alright then राफे महमूद's camera work is okay sets by विलास पंचाल are reasonably alright and Suresh Pai की जो editing है वो ठीक ठाक है तो ओवराल Fatsho का performance box office पर कैसा रहेगा actually Fatsho की शुरुवात ही बहुत कमज़ है plus conceptually ये film काफी लोगों को समझ में नहीं आएगी और अगर समझ में भी आएगी तो इस नोट रियली एंजोईबल अगर यही film comedy के हिसाब से बनती तो बात ही कुछ और होती लेकिन as it is in the form it is Fatsho doesn't stand much of a chance at the box office यानि box office पर ये अच्छा business नहीं कर पाएगी